Hello everyone, welcome to my channel competition tips. आज हम करेंगे एक शॉर्ट स्टोरी जिसका नाम है thebeggar, जिसे लिखा है antonchekhov ने। और ये इनका बर्थ हुआ था 29 जनवरी 1860 को रशियन, यानी कि रशियन है, चेखोव है। और उनकी मृत्यु हुई थी 15 जुलाई 1904 को जर्मनी में, यानी कि वो बहुत छोटी उम्र में 44 इयर्स तक वो जिए। उनका ऑक्यूपेशंस वो फिजिशियंस थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर थे और प्ले राइटर थे। अवार्ड उन्हें पुश्किन प्राइज़ मिला हुआ है, यानी कि पुश्किन अवार्ड से वो नवाजे गए हैं। अब ये कहानी क्या है thebeggar, ये, ये एक बैगर था जिसका नाम था Lushkoff, और वो अपनी तरीकों के बदलना चाह रहा था, यानी कि अपनी लाइफ को बदलना चाहने के लिए उत्साहित था। आओ पढ़े और पता लगाएँ कि वो कैसे वो आ, अपनी लाइफ को बदल सका। तो ये बैगर जो है वो कौन है, Lushkoff है, ठीक है। तो अब ये नाम बैगर का मतलब Lushkoff. अब क्या कहना है कि ये कहानी स्टार्ट होती है, kind sir have a pity, दयावान दयालु श्रीमान दया कीजिए, मैं तो भूखा हूँ और गरीब भी हूँ, मैं तीन दिन से मैंने कुछ नहीं खाया है और मेरे पास रहने के लिए जो पाँच कोपैक चाहिए, वो कोपैक मतलब यहाँ पे पाँच हज़ार रूबल भी नहीं है। मैं ईश्वर की शपथ खाकर कहता हूँ, मैं आठ साल तक विद्यालय का शिक्षक था, यानी कि eight year I was village school teachers. और मैं फिर मैं आ, मेरी जो मेरे खिलाफ कोई ऐसे षड्यंत्र किया गया और मुझे उसमें फंसा के फंसा दिया गया और मैं अपनी नौकरी से हाथ धो बैठा। मैं झूठे आरोपों का शिकार हो गया। अब मैं एक साल से मेरे पास कुछ काम भी नहीं है। अब जो ये किससे बोल रहा है कि भिखारी, तो ये एडवोकेट है जो मेन कैरेक्टर है स्टोरी के, जिसका नाम है सरगई। वकील जो थे, एडवोकेट सरगई जो थे भिखारी की, उसने देखा जीन शीन व हल्के बादामी रंग का ओवरकोट और क्रांति रहित नशीली आँखों को, उसने दोनों गालों पर धब्बों को देखकर उसे ऐसे फील हुआ कि उसने उस व्यक्ति को देखा है। तो जैसे कहा फ़ोन कलर ओवरकोट था, उसकी जो डर्कन्स नशीली आँखें थी, क्योंकि मतलब नशा करता था, रेड स्पॉट उसके गालों पर रेड स्पॉट भी थे। तो उसको ही देखकर फील हुआ एडवोकेट सरगी को, मैंने इस व्यक्ति को कहीं ना कहीं देखा है। वकील फिर भिखारी बोलता गया, अब मुझे जो काल वो कौन से जगह है, कालूंगा प्रांत जो है, कौन सा प्रांत जो है, कालूंगा जो जगह है, वहाँ पर मुझे एक नौकरी के लिए मुझे बुलाया है, और लेकिन वहाँ मुझे पहुँचने के लिए मेरे पास तो पैसे ही नहीं है, तो क्या आप मेरी हेल्प कर पाओगे? मुझे थोड़ी मांगने में शर्म आती है, लेकिन क्या करें, मेरी सिचुएशन ऐसी है कि मुझे मांगना ही पड़ेगा। तो अब सरगई जो थे, सर्गेई की नज़रें उस आदमी के के रखे हुए जूतों के ऊपर पड़ी, जिसमें से एक जूता ऊंचा था और दूसरा नीचा था। तभी उसको एकदम याद आ गया, यानी कि इसको कैसे आया, उसके जो ओवर शूज़ थे, जो एक हाई था और एक लो था, उसको देखकर उसको कुछ चीज़ें सडनली उसे रिमेंबर हो गई। उसने, यहाँ देखो, मुझे ऐसा फील होता है कि मैंने आपको सदोया गली स्ट्रीट में, यानी कि सदोया स्ट्रीट में मैंने देखा था, और वो परसों की बात है। और उसने कहा कि परंतु तब आपने तो, तुमने तो बताया था कि तुम तो एक स्टूडेंट थे, एक स्टूडेंट थे और तुम्हें गांव के स्कूल के अध्यापक, और तुम तो कोई, तुमने कहा था तुम तो स्टूडेंट हो और तुम कोई स्कूल टीचर नहीं हो, क्या तुम्हें याद है? उसने कहा न न नो नो न नो, ऐसे कहा। वो घबरा गया, भिखारी अक्का बक्का रह गया और कुछ बोल भी नहीं पा रहा था कि क्या है बैगर। अब मैं गांव के स्कूल का टीचर हूँ और यदि आप चाहें तो मैं आपको अपने पेपर्स भी दिखा सकता हूँ। झूठ बोल रहे हो तुम, वो, वो एडवोकेट ऐसा ये बोलते हैं, अपने आप को तुमने स्टूडेंट ही बताया था और तुमने मुझे बताया था कि तुम्हें वहाँ से निकाला गया था, क्या तुम्हें याद नहीं? अब वो लाल पीला होने लग गया, यानी कि उस पर गुस्सा होने लग गया, गुस्से में लाल पीला होने लग गया वो, और वो झुंझला कर और उस आदमी के के पास से वापस हो गया, यानी कि वहाँ से जाने लगा। तो उसने कहा कि सर सर वह ये बेईमानी है, आप नाराज़ होकर चिल्लाएं, ये धोखेबाजी है, मैं अभी आपके पीछे पुलिस भेजता हूँ, शैतान। श्रीमान जी, यह आपके हाथ जो है ना, हाथ के हाथ के ऊपर रखकर बोला, सच यह है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ। अब उसने कह दिया कि मैं तो झूठ बोल रहा हूँ, न तो मैं कोई स्टूडेंट हूँ, न मैं कोई टीचर हूँ, मैं ये सब झूठ बोल रहा हूँ। मैं एक रशियन रशियन चौर में था, रशियन मंडली में काम करता था, यानी कि, और मैं वहाँ पे अल्कोहल लेने लग गया, ड्रंक, नशे नशेड़ी हो गया, नशा लेने लग गया, उसकी वजह से उन्होंने मुझे निकाल दिया। और अब मैं और मैं क्या कर सकता हूँ, झूठ बोले बिना मेरा तो काम ही नहीं चलता, मेरे तो जीवन ही नहीं चलता, और जब मैं सच बोलूँगा कोई मुझे कुछ भी नहीं देता, तो मैं क्या करूँ। मुझे यानी कि जब मैं सच बोलता हूँ तो लोग मुझे कुछ देते नहीं, अब तो मेरे पास कुछ है ही नहीं चाह रहा, मुझे झूठ ही बोलना पड़ता है। तुम क्या कर सकते हो? तुम यह पूछते हो कि तुम, मैं पूछ रहा हूँ तुम क्या कर सकते हो। उसके पास आकर सर कोई चिल्लाया, काम, यह तो तुम कर सकते हो, मैं तुम्हें कोई काम दे दूँ? काम, हाँ हाँ, वो वह तो मुझे मालूम है, परंतु मुझे काम नहीं मिलेगा। उसने कहा, क्या तुम मेरे लिए लकड़ी काटना पसंद करोगे, वुड को चॉप करोगे लकड़ियों को? तो मैंने यह कहने से इनकार नहीं किया, परंतु इन दिनों यहाँ कोई कुशल लकड़हारे बिना रोज़ी रोट कई बेचारे उनकी वजह से मेरी रोज़ी रोटी, मेरी वजह से उनकी रोज़ी रोटी चली जाएगी। क्या तुम मेरे लिए लकड़ी काटना पसंद करोगे? यस सर, उसने कहा, बिल्कुल सर, मैं करूँगा। तो अच्छा, बहुत अच्छा, हम थोड़े समय में ये वह तलाश करेंगे। सर्गेई अपने हाथ मलता हुआ तेज़ी से आगे बढ़ा। उसने अपने जो कुक हैं उसको आवाज़ दी।
और उसे रसोई से यानी किचन से बाहर आने को कहा उसने। उसका जो कुक था वो था ओलेगा, ओलेगा यानी कि लेडी थी ओलेगा। उसने कहा कि इस जेंटलमैन को आप ले जाओ और इसे अपना जगह दिखा दो और इसे लकड़ी काटने को दे दो, वो चॉप करेगा ये हमारे लिए। भिखारी उस पतले से, उस पुतले से मानो हैरान होकर अपने कंधों के ऊपर ऊपर किए उसने, और जो कुक था उसके पीछे सकुचाते हुए बेचारा डरता डरता चला गया। उसकी चाल में स्पष्ट था कि उसने लकड़ी काटना सिर्फ इसलिए माना है कि वो काट लेगा लकड़ी, क्योंकि वो भूखा था और उसे काम की ज़रूरत थी, परंतु केवल गर्व और शर्म से स्वीकार किया था उसने, क्योंकि वह अपने ही शब्दों के खेल में फंस गया था। और वो कोई, क्योंकि वो रूसी मन, जो रूसी जो जहाँ पर था वो उसकी जो ड्रंक लेकर, रूसी जो दारू पी के, शराब पी के, उसकी जो जो स्ट्रेंथ थी, हेल्थ थी, वो बहुत ही ख़राब हो चुकी थी और वो बिल्कुल ही हेल्दी नहीं लग रहा था, बीमार लग रहा था और बिल्कुल ही हार्ड वर्क के लिए उसमें ज़रा भी झुकाव नहीं था, क्योंकि उसकी सिचुएशन ही वैसी नहीं थी। अब सरगोई जो है अपने डाइनिंग रूम से उसे देख रहा था, उसकी खिड़की से लकड़ियों की कोठरी और आंगन में होने वाली सारी जो एक्टिविटी थी सब कुछ वहाँ से दिख रहा था। बिखा खिड़की के पास खड़े होकर सरगोई ने पिछले दरवाजे से उसके वहाँ पर आया, यार्ड में आया और वहाँ से आकर गंदी बर्फ़ के आर पार शेड में आते हुए भिखारी हुए उसने कुक को देखा। वो लोग अपने साथी के ऊपर क्रोध से घूर रही थी, उसे देख रही थी घूर के, और अपनी कोनी से उसे एक तरफ हटा दिया। शॉर्ट को खोला और जो शेड है वहाँ पर उसे खोला और, और गुस्से में उसने दरवाज़ा बंद कर लिया। एंगरली बैंग द डॉग, और उसने दरवाजे को बंद कर लिया। नेक्स्ट ही सादा हम उसके बाद उसने नकली अध्यापक जो टीचर बन रहा था, अपने आप को, अपने आप को टीचर बता रहा था, उसके ऊपर लकड़ी का एक जो लट्ठा होता है, आपने देखा लकड़ी काटने के लिए एक बड़ा सा लट्ठा होता है, उसके ऊपर लाल गालों को रखकर वो चिंतनशील अवस्था में बैठे देखा। उस महिला ने उसके पैरों के पास कुल्हाड़ी पटक दी जो कुक थी। अब गुस्से में उस, उसके उस पर थूक भी दिया, स्पिट भी कर दिया। उस डांटने उसे डांटने लगी जैसे उसके होठों के हाव भाव से अंदाज़ा लगाया जा सकता था, यानी वो शीशे में से दिख रहा था, उसे दिख रहा था कि वो डांट रही, सुनाई तो दे नहीं रहा था। भिखारी ने हिचकते हुए लकड़ी की एक आ, मतलब लकड़ी को पकड़ा और उसको अपनी तरफ खींचा और उसे अपने पैर के बीच में दबाकर उस पर कुल्हाड़ी से वार किया तो वो थोड़ी सी हिली और फिर गिर गई। भिखारी ने दोबारा उसे अपनी टांग में खींचा और अपने हाथों को फूंक मारी और बड़ी यानी कि सतर्कता के साथ कहीं चोट ना लग जाए, क्योंकि हो सकता है ज़्यादा तेज़ अगर मारे तो हो सकता है उसकी पैर की उंगली भी कट जाए। लकड़ी की बोटी ज़मीन पर गिर गई। अब वो इतनी ज़्यादा सतर्कता से था कि लग रहा था कि उसके पैर की कहीं जूतों से जूते ना कट जाए, उंगली ना कट जाए, तो उसकी वजह से वो जो वो लकड़ी दूर जाके गिर गई, वो कटी नहीं लकड़ी, और the stick of wood again fell the ground. अब सरगई को गुस्सा उतर गया, उसे गुस्सा उतर गया, उसने देखा और उसे दुख भी हुआ, शर्मिंदा भी महसूस हुई, क्योंकि उसने एक बिगड़ा हुआ जो व्यक्ति था, शराबी भी था और संभवतः बीमार भी था, उसे ठंड में एक ऐसा फिजिकली वर्क दे दिया है जिससे एक काफ़ी हार्ड वर्क वाला काम दे दिया। उसे लगा कि नहीं ये गलत है, ये तो बेचारा हालत ही नहीं उसकी ऐसे काम करने के लिए। तो अब क्या हुआ, महीने की पहली जो होता था, मैं महीने की पहली डेट को, तारीख को उस बेघर व्यक्ति को जो आ, अब इसमें कुछ है कि वो तो अब उसको गुस्सा उतर गया। तो एक घंटे बाद ओलेगा आई और उसने अनाउंस किया कि उसने सारी लकड़ियाँ चॉप कर दी। उसने फिर सरगई ने कहा कि गुड, बहुत अच्छा है ये तो, और उसे हाफ रूबल दे दो, और अगर वो चाहता है काम करना, बैक आना चाहता है और वो लकड़ियाँ ऐसे ही काटता है तो हर फर्स्ट डे को आ जाएगा हर महीने, और वी कैन फाइंड वर्क, और हम उसके लिए कुछ ना कुछ काम ढूंढ लेंगे। On the first of March, first of month, और महीने की पहली तारीख को वो जो बेघर व्यक्ति के भेस में आया जाया करता और बार बार आधा रूबल काम वो काम के लिए लेता था। हालांकि वो मुश्किल से ही अपने पैरों पर खड़ा हो पाता था। एक दिन के बाद वह सुबह वहाँ पर आया, कहाँ पर यार्ड में आया और यार्ड में आया आया जाया करता था और कभी कभार बर्फ़ को हटाने का काम करता था और हर बार वो काम काम खोजा करता था। कभी लकड़ी वाले शेड की जो है का उसको ढंग से जचा देता था, कभी गद्दों व कालीनों की मिट्टी को झाड़ देता था। उसे हर बार बीस बीस से तक कोपेक्स में रूसी रूबल्स मिलते थे और एक बार उसने उसे एक जोड़े पुराने पजामे भी दिए थे। Twenty to forty copper pack वो एक बार में मतलब उसे देते थे और उसे एक बार कुछ पजामे ओल्ड ट्राउजर्स भी दिए गए थे। तो जब जब सरगई दूसरे मकान में शिफ्ट हुआ तो उसने सामान बांधने और फर्नीचर को पैक कराने में उसकी मदद की। उसके बाद वो जो घुमक्कड़, गंभीर, उदास और शांत था, उसने मुश्किल से ही फर्नीचर को छुआ और अपना सिर लटका कर गाड़ी के पीछे दौड़ता रहा। उसने व्यस्त रहने का भी ढोंग भी नहीं किया। वह यह भाव ठंड से कांप रहा था और उस समय चिड़चिड़ा हो गया था जब वह गाड़ी चालक ने उसके आलसी होने और उसकी कमज़ोरी, चीथड़े, फैंसी ओवरकोट का मजाक उड़ाया। जब वह ट्रांसफर जब वो ट्रांसफ़र हुआ, मतलब उसने जो शिफ्ट किया, वो काम ख़त्म हो गया, तब सरगई ने उसे बुलाया।
तो अब उसे सरगई ने बुलाया उसे। Well I am happy that my words have taken effect. अच्छा, मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे शब्दों का, मेरे वर्ड्स का तुम पर प्रभाव पड़ा। उसे एक रूबल देते हुए बोला, वह आपकी मुसीबतों का आपका पुरस्कार है, ये तुम्हारा, तुमने जो ट्रबल करा उसका तुम्हें इनाम है। और आप, आप संयमी हैं और काम करने में आपका कोई आपत्ति नहीं है, तो आप, यह आप, आपका क्या है, Lushkoff, आपका नाम क्या है उसने पूछा। तो उसने बोला Lushkoff मेरा नाम है। ठीक है Lushkoff, अब मैं आपको कोई दूसरी साफ़ सुथरी नौकरी दे देता हूँ, क्या तुम लिख सकते हो, क्या तुम्हें लिखना आता है? तो कैन यू राइट? उसने कहा हाँ मैं लिख सकता हूँ, आई कैन. तो कहा ठीक है, मेरा ये जो लेटर है तुम एक मेरा दोस्त है, मेरा फ्रेंड है, उसको दे देना, और, और वो तुम्हें जो कॉपी करने यानी कि नकल करने का जो काम होता है वो तुम्हें दिया जाएगा। मतलब कोई चीज़ होता है उसको नोट्स बनाना होता है, उस तरह का वो काम था। कठोर मेहनत करो और यानी कि हार्ड वर्क करो, और डोंट ड्रिंक मतलब शराब मत पियो, और, और कुछ जो मैंने तुमसे कहा है उसको रिमेंबर रखना। अलविदा। और I I have see to good bye, मेरी तरफ से गुड बाय। तुम मेरे जो कहा है हार्ड वर्क करना, शराब मत पीना, और जो मैंने तुम्हें बातें की बताई हैं वो तुम हमेशा याद रखना। और मेरे दोस्त के पास जाओ और ये लेटर उसे दे देना। अब एक व्यक्ति को सही मार्ग पे लाने के लिए, सही राइट पाथ पे लाने के लिए उसकी जो खुशी थी, सरगोई ने Lushkoff के कंधे के ऊपर आराम से थपथपाया और जुदा होते समय उसे हाथ मिलाया। Lushkoff ने लेटर लिया और उस दिन के उपरांत वह उस यार्ड में कभी काम करने के लिए नहीं आया। अब उस चीज़ को कितने टाइम बीत चुका है, ये बात ख़त्म हुई और दो साल उस चीज़ को बीत चुका है जो, आ, जो Lushkoff था वहाँ पे आया था, उसके दो साल से वो नहीं मिला। दो साल बीत गए। फिर एक दिन शाम को जो ही सरगई एक थिएटर्स की खिड़की के पास अपनी सीट बुक कराने के लिए पैसे दे रहा था, तो उसने, उसके पास एक व्यक्ति खड़ा था, एक व्यक्ति खड़ा जिसने जिसके कॉट, जो उसके कॉट है ना, उसके कॉलर्स मुड़े, कोट के मुड़े, जो कॉलर थे मुड़े हुए थे, उन पे रोए थे यानी फर थे। Coat collars curly fur and warm seal skin cap, और जो उसकी जो सील मछली होती है उसकी एक कैप बनी हुई थी, वो उसने पहनी हुई थी। वो नाटा व्यक्ति ने डरते हुए टिकट विक्रेता से गैलरी की एक सीट लेने के लिए कहा और तांबे के सिक्के में उसके लिए उसने अदायगी की। यानी कि जो एक जिसके कॉलर मुड़े थे, कर्ली फर थे और जो उसकी सील स्किन की कैप थी, वो जो छोटा व्यक्ति था वो कौन था, अब यहाँ पे पता चले। वो कहते हैं Lushkoff क्या तुम हो? सरगुन जोर से चिल्लाया। उस नाटे व्यक्ति को अपना पुराना लक्कड़हारा जो उसके लिए वो चॉप करता था वो समझा। आप कैसे हैं, क्या तुम, तुम क्या कर रहे हो, बाकी सब कुछ कैसा चल रहा है तुम्हारा? उसने पूछा, इतने सारे सवाल पूछे। How are you, what are you doing, how is everything with you, All right, I am a notary now, अब मैं नोटरी, तो उसने कहा भगवान का शुक्र है। उसने कहा कि I am notary, मैं तो अब जो है मैं नोटरी में काम कर रहा हूँ और मैं, मैं थर्टी फाइव रूबल ए मंथ में अब पैसे कमाता हूँ। मैं तो अब थर्टी फाइव रूबल से एक मंथ कमाता हूँ और नोटरी में मैं कार्य कर रहा हूँ। तो उसने कहा कि भगवान का शुक्र है, that is fine. और ये तो बहुत ही सुंदर बात है, मुझे इस बात का बहुत ही अच्छा लगा लॉक्स Lushkoff, मुझे बहुत खुशी हुई ये देखकर कि तुम एक प्रकार से मेरे मतलब उसने क्या कहा, गॉडसन, मेरे भगवान जैसे बेटे, भगवान जैसे बेटे हो। तुम जानते हो कि मैंने तुमको सही रास्ता दिखाया, क्या तुम जानते हो, तुम्हें याद है मैंने तुम्हारी हंसी उड़ाई थी ना, मैं उस दिन तुम्हें लगभग अपने पैरों पर गिरा दिया था। वृद्ध पुरुष, मेरे शब्द स्मरण रखना और आप और स्मरण रखने के लिए आपका धन्यवाद। तो वो कह रहा है thank you old man for not forgetting my word, तुम, तुम्हारा धन्यवाद कि तुमने मेरे शब्द को याद रखा। Thank you to, उस लैंग शेफ ने कहा, if I had not came to you when I might, अगर, अगर मैं वहाँ पर, यदि मैं आपके पास नहीं आता तो मैं अभी भी अपने आप को या तो टीचर बोल रहा होता या कोई स्टूडेंट बोल रहा होता। हाँ, मैं आपके संरक्षण में, आपके गाइडेंस में आके मैं इस उस गड्ढे से बाहर निकल पाया, उस जो सिचुएशन से I drag myself out of pit, उस गड्ढे से मैं बाहर निकल पाया। I am very glad, मैं सचमुच बहुत ही खुश हूँ। Thank you for your kind words indeed, आपके जो काम और शब्दों के लिए मुझे शुक्रिया। और मैं आपको और आपकी जो कुक हैं उसको मैं स्पेशल्स आभारी रहूँगा। भगवान उस, उस जो भली महिला है उसको खुश रखे। उस समय आपने बहुत अच्छा बोला था कि मैं जीवन पर्यंत आपका आभारी रहूँगा, परंतु गंभीर होकर बोल रहा हूँ कि ओलेगा नामक जो आपकी कुक है उसने मुझे बचा लिया। But strictly speaking it was your cook Olga who save me. How is that, ये कैसे, तुम क्या कह रहे हो, ये कैसे है? तो वो बताता है कि मैं जब कभी, जब कभी मैं लकड़ी काटने के लिए आपके घर आता तो बोलना शुरू कर देती, अरे पियक्कड़ दयनीय प्राणी, नष्ट करने के सिवाय तेरे भाग्य में कुछ नहीं है। और तब मेरे सामने बैठ जाया करती, उदास हो जाती और वो मेरे मुंह, मेरे चेहरे की ओर देखती रहती और उसे बहुत दुख होता था मुझे देखकर। और वो कहती, वो अभागे आदमी, इस दुनिया में तेरे भाग्य में कभी खुशी नहीं है, अगले जन्म में तुझे खुशी नसीब नहीं होगी, पियक्कड़ तू नर्क में जाएगा और वहाँ नष्ट हो जाएगा, तू बदकिस्मत इंसान है। इस प्रकार उसी लहजे से वो बड़बड़ाती रहती। मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ, मैं आपसे डिस्क्राइब नहीं करना चाह कर सकता कि उसको मेरे कारण कितनी अधिक उसको दुख होता था, वेदना होती थी, उसने मेरे खातिर कितने आंसू बहाए होंगे।
परंतु मुख्य बात यह थी, मेन चीज़ ये थी कि उसने मेरे लिए लकड़ियाँ काटी। हाँ श्रीमान, मैं आपको पता है कि मैंने आपके लिए एक लकड़ी, सिंगल लकड़ी नहीं काटी, वह सब कुछ वही किया करती थी आपकी कुक। इस बात ने मुझे बचाया, उसी से मैं बदल गया हूँ। मैं इस बात का आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता या स्पष्टीकरण मैं आपको नहीं दे सकता कि मैंने उसकी मौजूदगी में शराब को पीना बंद कर दिया था, शराब लेना बंद कर दिया था। मैं केवल यह जानता हूँ कि उसके शब्दों में, उसके अच्छे कामों के कारण मेरा जो दिल है वो बदल गया। उसी ने मुझे सही रास्ते पर लाया और मैं उसे कभी नहीं भूलूँगा। अब जाने का समय हो गया है और अब घंटी बज चुकी है और जो और Lushkoff ने वो प्रणाम किया और गैलरी की ओर प्रस्थान कर लिया। लेक्स वो Lushkoff bowed and depart of the gallery. यानी कि उस जो वो सोच रहा था, जो सेगोई सोच रहा था कि उसके कहने से, उसके बोलने की वजह से वो सही रास्ते पर आया, लेकिन बाद में उसे हकीकत पता चलती है कि वो नहीं, जो उसकी कुक थी उसने उसे एक नया जीवन दिया, एक नई उसे ओलेगा ने उसको वो विलाप करती, उसको देख के दुखी होती थी और साथ ही साथ उसके लिए लकड़ियाँ भी काटती थी, सारा काम वही करती थी और पैसे वो लेके जाता था। और उसकी, उसके जो साथ का ये फ़र्क पड़ा कि उसने शराब पीना उसके आगे बंद कर दिया था और वो इतना उसे भी दुख हुआ और उसने अपने जीवन को सुधार लिया। तो ये स्टोरी थी thebeggar की, antonchekhov की। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।